उत्तर परदेश के हसनपूर कोत वाली शेत्र में शराब की दुकान की सेल्समेन के लोकेंदर से दिन दहाडे लूट करके भाग रहे बदमाशों और पुलिस के बीच मुठबेड हो गई जिसके बाद पुलिस ने एक बदमाश को गिरफतार कर लिया पुलिस मुठबेड में बदमाश के पैर में गोली लगने की वज़े से वैग हाईल हो गया जिसको इलाज के लिए जीला अस्पताल से हाईर सेंटर रैफर किया गया है जबकि दूसरे साथी मोके से फरार हो गए जोहा के नस्देग पीछे से आई एक कार में टकर मार कर लोकेंदर को बाइक समीत नीचे गिरा दिया तिन लुटेरे कार से बाहर निकले और हत्यारों का भए दिखाते हुए बाइक के बैग में रखी अस्य हजार की नगदी लेकर फरार हो गए सूचना मिलते ही पुलिस मो ठीकरी के जंगल की तरफ देखे गए हैं सूचना मिलते ही पुलिस की चीम मोके पर पहुच गई पुलिस को पीछे से आता देख लुटेरों ने गाड़ी रोक कर जंगल से भागने का परियास किया इस दोरान एक लुटेरा जैसे ही कार से उतरा पुलिस ने फायर कर दिया इसके बाद दो लुटेरे कार लेकर फरार हो गए एक लुटेरा जंगल की तरफ दोर पड़ा जंगल में भाग रहे लुटेरे ने पुलिस की तरफ फायरिंग की पुलिस ने बदमाश और उनको मुटबेड के बाद पैर में गोली मारकर गिरफतार कर लिया गिरफतार बद जी थारा हसनपूर छेत्र में आज सुब एक शराब की दुकान के एजेंट के साथ कुछ बदमाशों ने 80,000 रुपे की लूट कर ली थी उसके तत्काल बाद पुलिस एक्टिव हुई बदमाशों की तलाश की गई तलाशी के दौरान बदमाशों को हमने लोकेट किया उनका पीछा किया पुलिस टीम ने इसी दौरान एक बदमाश जंगल की और भागा पुलिस टीम ने उसका पीछा किया पीछा करने पर बदमास ने पुलिस टीम पर तावर तोड फाइरिंग की जिसकी जवाबिक कारेवाई में एक बदमास को गोय गोली लगी है और जो शेष बदमास है उनके लिए हमाई टीम में लगी है उम्मीद है शिग्र गिरफतारी कर उनके विरुद्बीक कारेवाई की जाएगे हैंने बाएगे